कोरोना वारिस संक्रमेंट की दूसरी लेहर के बीच आक्सीजन एक्स्प्रेस ट्रेनों के माध्यम से विभिन राजियों और केंदर शाषित प्रदेशों को 30,000 मेट्रिक टन्स से जादा लिक्विड मेडिकल आक्सीजन पहुंचाई गई है एमस में 6-12 साल के बच्चों को भी कोरोना वैक्सीन की डोस दी जाएगी इसके बाद 2-6 साल के बच्चों को परिक्षर में शामिल किया जाएगा इस क्रम में अब सोमवार को 6-12 साल के बच्चों की स्क्रीनिंग की जाएगी कोटकपूरा गोलिकार्ण मामले में जांच कर रही नई विशेशग्यट टीम SIT ने पंजाब के पुर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंग बादल को तलब किया है पिछले तीन दिनों से बारिश के करण मुंबई में हालात काफी खराब है मुंबई और आसपास के उपनगरिये इलाखों में लगतार हो रही बारिश से जग जीवन प्रभावित है वहीं लाइफ लाइफ लाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेनों के पहिये थम गए है मौसम विभाग ने अगले दो दिन और बारिश होने का नुमान जताया है केंदर सरकार है देश के सुदूर इलाखों को ड्रोन से वैक्सिन पहुंचाने के लिए बड़ा कदम उठाया है दुर्गम और कठिन रास्ते होने के चलते देश के कुछ हिस्सों में तै समय पर टीके नहीं लगा पा रहे है ऐसे में सरकार बड़ी योजना बनाते हुए ये पहल शुरू कर रही है दिल्ली को अनलॉक करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है महराष्ट में सियासी गदिविदियां तेजी से बदुती हुई नजर आ रही है शिवसेना की ओर से कहा गया कि 5 साल तक उदफ ठाकरे ही मुख्यमंत्री रहेंगे इसके बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि कॉंग्रेस अब स्थानी चुनाव से लेकर लोगसभा तक सभी चुनाव अकेले लड़ेगी देश में कॉरोना वायरिस के मामले 71 दिन में सबसे कम दर्ज हुए हैं जबकि मरने वालों की संख्या अभी 3000 के उपर बनी हुई है बीते 24 गंटों में देश में 3303 मरीजों ने अपनी जान गवाई है और 8835 संक्रमित मरीज मिले है विश्व टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल से पहले टीम इंडिया को बड़ा जटका लगा है ICC टेस्ट टीम रैंकिंग में बाहरते टीम एक स्थान नीचे आ गई है वही न्यूजिलैंड की टीम पहले पायदान पर पहुंच गई है सिरिस के दूसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड को आठ विकेट से हराने के बाद टीम रैंकिंग में 123 रैंक के साथ पहले नंबर पे पहुंच गई है कॉंग्रेस पाटी के नेता कपिसिबल ने एक बार फिर अपनी पाटी की अंदरोणी करह और देश की राजनेतिक हालाग पर बैयान दिया है उनका कहना है कि देश को इस समय मजबूत वेपक्ष और कॉंग्रेस पाटी के भीतर अंदरोणी संतुलन बनाने की जरूरत है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें